हम सब के लोक प्रिय जन नायक माननिय नरेंद्र मोदी द्वारा करोणों भारत वाजियों को रोग मुक्त बनाने और भारत को अयुश्मान बनाने का संकल्प लिए प्रधान मंत्री जन आरूग्य योजना का शुभ आरंब पंडित दीन दयाल उपाध्याई जी ने कहा था कि हमारे विकास और समृध्धी का लाब पंग्ती में खड़े हुए आखरी व्यक्ति तक पहुचना चाहिए हमिने और इसलिए भारत सरकार ने प्रधान मंत्री जन आरूग्य लिए प्रारम करने का तै किया है आयोश्मान भारत हो भारत आयोश्मान पहुट अयश्मान जन को आयोग्य बनाने लेश हित में चली हवा मुफ्त में उपचार मिलेगी दवा चली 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 से हत की हवा चली चली उफ्त होगा इलाज मिलेगी दवा बीमार न रहगा बलाचार मुफ्त में उपचार मुफ्त में उपचार बीमारी का होगा मुफ्त में उपचार चली चली से हत की हवा चली चली सेवा और सुविधा होगी दूर अब हर दुविधा होगी अस्पताल रखेगा खया जन जन आदो ग्या और खुश हा सरकारी हो या प्राइवेट अस्पता बीमार कहोगा इला जहर हा बीमारी अब जाएगी हा खुशियों होगी हर घर दुवार बीमार न रहका अपलाचा बीमारी कहोगा मुफ्तु पचार मुफ्तु पचार बीमारी कहोगा मुफ्तु पचार आयश्मार हो आयश्मार भारत हो आज से प्रधान मंत्री जन आरोग्य योजना के अंतरगत दस करोड से अधिक चैनित परिवारों यानी पचास करोड से अधिक लोगों को गंभीर बीमारियों के इलाज के लिए किसी भी सरकारी और सूची बध निजी अस्पताल में प्रती वर्ष प्रती परिवार को पांच लाख रुपए तक मुफ्त स्वास्ति लाब की सुविधा में लेगी अधिक जानकारी के लिए टोलफी नंबर एक चार पांच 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 या अठारा सो एक सो ग्यारा पांच सो पैसेंट पर कॉल करें प्रधान मंत्री जन आरोग्य योजना संकल्प भारत को अयुश्मान बनाने का